Hi students, ideal gas equation वैसे तो बहुत ही सिंप्लीफाइड इक्वेशन होती है कि प्रेशर इनटू वॉल्यूम होता है nRT, लेकिन इसके एप्लीकेशंस बहुत ही शानदार होते हैं क्योंकि क्वेश्चन में इतनी वैरायटी है, pressure, volume, moles, temperature. Question can change any of these and can lead you to a new situation. तो हम क्या करने वाले हैं, आइडियल गैस इक्वेशन के तीन इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस हम देखने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले हम देखेंगे कि ओपन कंटेनर जिसमें गैस है उसको गर्म किया जाए तो जिसकी वजह से गैस इसमें से एस्केप करेगी, तो यहाँ कैसे डील करना चाहिए। दूसरा, दो कंटेनर्स हैं जो इनिशियली सेपरेटेड हैं लेकिन बाद में उन्हें कनेक्ट कर दिया, उनमें अलग-अलग गैसेस भरी थी, उनको कैसे डील करना है। और तीसरा केस, दो कंटेनर हैं, मतलब एक ही कंटेनर के दो हिस्से हैं अलग-अलग, लेकिन उनमें से एक को ठंडा रखा गया और दूसरे को गर्म किया जाए तो कैसे प्रेशर फाइंड किया जाए डिफरेंट टेम्परेचर कंडीशंस में। तो ये सारी जो बातें हैं आइडियल गैस इक्वेशन से ही डिराइव होती हैं। आप देख सकते हो इसमें हम डायरेक्टली गैस लॉज को अप्लाई किए बिना PV nRT में सिंप्लीफिकेशन करके अपने रिजल्ट्स तक, अपने कॉन्सेप्ट्स तक पहुँच सकते हैं। So let us continue with the first case. देखिए, एक कंटेनर है, ऊपर से खुला हुआ है, तो बच्चों जब भी कंटेनर ऊपर से खुला होता है उसका प्रेशर कभी चेंज नहीं हो सकता क्योंकि बाहर का एयर प्रेशर अंदर से इंटरैक्ट कर रहा है। और दूसरी बात, कंटेनर की जो बाउंड्री है आप देख सकते हो ये डॉटेड लाइन से जुड़ी है, इस कंटेनर की बाउंड्री भी चेंज नहीं हो सकती, यानी ना तो इसमें प्रेशर चेंज हो सकता है ना ही वॉल्यूम। तो PV nRT के लेफ्ट हैंड साइड की चीज़ें P और V हो गए फिक्स। अब क्या चीज़ होती है इसमें, तो मोल्स और टेम्परेचर का प्रोडक्ट, जैसे देखिए PV होता है nRT के बराबर और प्रेशर चेंज नहीं हो रहा, वॉल्यूम भी चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब N into T हमेशा कांस्टेंट रहने वाला है। That means अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाते हो, गैस को गर्म करते हो, तो मोल्स उसमें से चले जाएँगे क्योंकि N घटना शुरू हो जाएगा। तो क्योंकि मोल्स कंजर्व्ड होते हैं तो जितना मोल्स अंदर कम बचेंगे बाकी बचे हुए मोल्स एस्केप कर जाएँगे। So this is the logic. When we heat a gas in an open vessel, then mole start escaping into the outer atmosphere. So let's have the logic. मान लीजिए इनिशियल टेम्परेचर Ti है और इनिशियल मोल्स Ni है, तो NiTi will be equal to NFTF. अब इसका छोटा सा एप्लीकेशन यही देख लीजिए। अगर टेम्परेचर को डबल कर दिया जाए, यानी आप टेम्परेचर वाले हिस्से को डबल कर दो, तो क्योंकि ये कांस्टेंट है तो मोल्स हो जाएँगे हाफ, यानी इनिशियली मोल्स अगर n थे तो अब वेसल में कितने मोल बचेंगे, n by two, तो बाकी n by two escape कर गए। दूसरा लॉजिक, अगर टेम्परेचर को ट्रिपल कर दिया जाए, that means if this thing is tripled, तो प्रोडक्ट is constant, तो n will become one third, तो वन थर्ड मोल वेसल में बचेंगे और टू थर्ड मोल एस्केप कर जाएँगे। सो इस तरह से हम टेम्परेचर को कितना भी टाइम्स तक गर्म करके उस चीज़ का पता लगा सकते हैं कि कितने मोल एस्केप कर गए। जैसे इसको ओरली ट्राई करते हैं, अगर हम टेम्परेचर को 10 टाइम्स कर दें तो कोई सोच सकता है कि कितना मोल्स बचेगा। तो अगर इस टी को 10 टाइम्स कर दिया तो ये एन हो जाएगा एन बाय टेन, यानी 10% मोल अंदर बचेंगे, तो 90% mole will escape. So with this kind of logic you can make the mastery over this equation. अब सेकंड केस लेते हैं। तो पहला कंटेनर लीजिए, P1 उसका प्रेशर है और V1 उसका वॉल्यूम है, उसमें कोई गैस है A और इधर कोई दूसरी गैस है B उसी टेम्परेचर पर जिसका प्रेशर P2 है और वॉल्यूम V2 है। अब हमने यहाँ स्टॉपर लगा रखा है और सवाल पूछता है जैसे ही स्टॉपर हटेगा A will move to this container और A यहाँ और यहाँ पूरे में फैल जाएगी, और दूसरी बात B will move to that container और पूरे में फैल जाएगी। यानी A और B पहले अपने अपने कंटेनर्स में थी, अब वो दोनों दोनों कंटेनर्स में पहुंच जाएंगी। तो इसका डायग्राम कुछ ऐसे बनाया जा सकता है। The final volume is V one plus V two. अब इसमें A भी है और B भी है, तो आप देख सकते हो इसमें टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है, वॉल्यूम चेंज हुआ है। तो we can directly have the Boyle's law case. तो A का इनिशियल वॉल्यूम V1 है और final volume V1 plus V2 है, और B का इनिशियल वॉल्यूम V2 है और final volume V1 plus V2 है। तो if you apply basic Boyle's law you will get this. PA final pressure की बात करें वो होगा P1 V1 upon V1 plus V2, क्योंकि फाइनल वॉल्यूम यही है, और PB के लिए होगा P2 V2 upon V1 plus V2। अब आप एक चीज़ बहुत आसानी से देख पा रहे हो, PA और PB ये मिक्सचर के पार्शियल प्रेशर होंगे। So if we just add them we will get the complete pressure. यानी आप इस रिजल्ट को डायरेक्ट यूज कर सकते हो जब भी दो अलग-अलग कंटेनर्स आपस में जोड़े जाएं और सिर्फ टोटल प्रेशर पूछा जाए तो आप क्या कीजिए, न्यूमरेटर में P1 V1 plus P2 V2 plus P3 V3 ये सब ऐड कर दीजिए और डिनोमिनेटर में V1 plus V2 plus V3 add करके डिवाइड कर दीजिए। It is just like a formula of mixing of two solutions. So this is amazing result. अब आइए एक तीसरे टफ केस में चलते हैं। हमारे पास एक सिचुएशन ऐसी है, एक वेसल के दो हिस्से हैं, हालांकि ये पूरा एक ही वेसल है लेकिन ट्यूब से कनेक्ट किया गया ताकि एक को गर्म किया जा सके दूसरे को ठंडा। तो दोनों का वॉल्यूम V दिया है, दोनों में एन मोल गैस है, दोनों का प्रेशर भी सेम है और दोनों का टेम्परेचर भी T1 T1 है। तो यहाँ पर ये फर्स्ट कंडीशन हो गई। तो टोटल मोल इसमें आप देख सकते हो एन प्लस एन यानी टू एन होंगे। अब दूसरी बात देखिए, हमने एक कंटेनर को ठंडा ही रखा, उसको T1 पर ही रहने दिया, यानी उसको किसी तरह से T1 से चेंज नहीं होने दिया, लेकिन दूसरे को हम गर्म करना शुरू कर दे हैं और उसको T2 तक गर्म कर देते हैं।
अब ध्यान से सुनना स्टूडेंट्स, जब भी दो कंटेनर के कुछ हिस्से हों आपस में जुड़े हुए और उसमें एक गर्म हो एक ठंडा हो, तो ये बात ध्यान रखनी होगी क्योंकि दोनों में गैसेस फ्लो कर सकती है तो प्रेशर कभी चेंज नहीं होगा। यानी इनिशियल प्रेशर जो था उससे बढ़ जाएगा गर्म करने से, लेकिन दोनों कंटेनर में सेम प्रेशर रहेगा बिकॉज हाई प्रेशर से लो प्रेशर गैस हमेशा चल सकती है। यानी ये हमेशा हीटेड रहेगा, ये हमेशा कोल्ड रहेगा और दोनों का प्रेशर सेम रहेगा, क्योंकि प्रेशर बढ़ने की कोशिश करेगा तो गैस उधर चली जाएगी। तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं वॉल्यूम दोनों का सेम है, प्रेशर भी दोनों का सेम है, यानी जो गैस गर्म है उसमें कम मोल्स होंगे, आप ये लॉजिक सोच सकते हो, और जो हिस्सा ठंडा है उसमें ज़्यादा मोल्स होंगे। लेकिन मोल्स कहीं गए नहीं हैं क्योंकि कोई केमिकल रिएक्शन तो हुआ नहीं। So we can have the conservation of moles. So let's apply this. Initial condition में मोल्स हैं एन प्लस एन, जिसे आप लिख सकते हो P V upon R T one और P V upon R T one दो बार, और फाइनल में आप लिख सकते हो N cold plus N hot, और यहाँ लिख सकते हो P dash V upon R T one, T one temperature का, और यहाँ P dash V upon R T two, T two temperature के लिए। अब आप क्वेश्चन में दिए गए डेटा में इसे एलिमिनेट कर सकते हो। You can cancel out the volume R and then find the value of P dash in terms of P. Now let's quickly come to some important questions. So एक क्वेश्चन पढ़िए, एक खुला वेसल है, ओपन कंटेनर, और उसमें एन मोल गैस रखी है और उसका टेम्परेचर है 300। अब हमने क्या किया, इसको हीट अप कर दिया और सवाल पूछ रहे हैं कि इसमें कितना मोल एस्केप कर जाएगा। So let us draw the diagram first. मान लेते हैं इसमें अब एन डैश मोल बचा है, तो let us apply the condition of n into T. So this is the logic, n into 300, this is original case, and n dash into 400। तो आप क्लियरली देख सकते हो n dash is equal to three n by four. तो कितना मोल एस्केप कर गया, तो एस्केप्ड अमाउंट यहाँ आ जाएगा E S C, that is equal to N minus N dash which is equal to N by four. तो यहाँ से N by four mole gas escape कर गई क्योंकि टेम्परेचर को हमने 300 से 400 कर दिया। सो, इस तरह से आप किसी भी टेम्परेचर कंडीशन को सॉल्व कर सकते हो। अब दूसरा केस लेंगे, दो वेसल हैं, दोनों में एक ही गैस दिया गया है। पहले का वॉल्यूम है 4 लीटर, प्रेशर है 5 एटीएम और दूसरे का है 6 लीटर कंटेनर और 8 एटीएम। अब हमें पूछा गया है अगर हम ये स्टॉपर हटा दें तो फाइनल प्रेशर कितना होगा। So you can directly apply the final pressure condition. तो P final जो मिक्सचर के रूप में देखा जा सकता है, अगर ये A और B अलग-अलग गैसेस होती तो भी ये आंसर होता, और ये दोनों सेम गैस हैं तो भी ये आंसर आएगा। तो P1 V1 तो five into four plus P two V two eight into six divided by six plus four that is equal to ten. अब आइए इनको कैलकुलेशन करते हैं। फाइव फोर हो जाएगा ट्वेंटी और ये हो जाएगा forty eight, so that will be sixty eight divided by 10, so that's come out to be 6.8 atmosphere. यानी जिस गैस का प्रेशर कम था वो इंक्रीज हो जाएगा और जिसका ज़्यादा था वो डिक्रीज। इसे कहते हैं mixing of two gases. So that's amazing. Now let's come to very very important question final. दो वेसल हैं और उनमें शुरू में 2 एटीएम का प्रेशर क्वेश्चन ने हमें दिया है और दोनों का टेम्परेचर 300 केल्विन है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक को 600 पर रख रहे हैं, दूसरे को 300 पर रहने दे रहे हैं और पूछ रहा जा रहा है फाइनल प्रेशर। तो सिचुएशन देखिए कुछ ऐसी, इनिशियल कंडीशन ये थी, फाइनल ये है, वॉल्यूम अभी भी वी और वी है, प्रेशर अब हमें निकालना है तो पी मान लेते हैं, तो ये तो 2 एटीएम है, ये पी हो गया। अब इन दोनों के मोल्स एन और एन थे, अब अलग हो जाएंगे क्योंकि गर्म और ठंडी गैस का प्रेशर सेम तभी हो सकता है जब दोनों के मोल्स अलग हो जाएं। So we will apply mole conservation. So we will say x plus y is equal to n plus n. So let us apply the logic. तो x के लिए p into v upon 300 R plus y के लिए p into v upon 600 R, this is equal to 2v upon 300 R plus दूसरे के लिए कीजिए 2v upon 300 R. यहाँ से आप R को एलिमिनेट कर दो और V को, और 300 से भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो you will get P plus P by two is equal to, यहाँ हो जाएगा 2 plus 2, so you add this, this will be 4। अब आप देखिए ये हो गया three P by two that is equal to 4। यहाँ से हमें पी की वैल्यू मिल गई है एट बाय थ्री एटमॉस्फेयर, यानी प्रेशर अब बढ़कर दोनों कंटेनर में हो गया है eight by three. So with this kind of logic mole conservation लगा के आप इन क्वेश्चंस को हैंडल कर सकते हो। सो PV nRT के बहुत एप्लीकेशंस हैं, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you.